हेलो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आशा करता हूँ कि मेरे सभी टमाटर बिल्कुल अच्छे हो गए और स्वस्थ हो गए, बिल्कुल एकदम बढ़िया लाल लाल हो गए। ओके, तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, फटाफट से आज की क्लास में हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवन एट नाइन। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, सबसे पहले तो मुझे एक थम्स अप हो, हो जाना चाहिए आपकी तरफ से। थम्स अप मतलब ये नहीं होता, थम्स अप मतलब मैं कहता हूँ लाइक करने के लिए। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आ, सबसे पहले कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन है उसको मैं बताता बता देना चाहता हूँ। यदि कोई प्रचंड विद्वान इस वीडियो को देख रहा है तो कृपया कर आप ना देखें। दूसरा, यदि आपको ब्लर दिख रहा हो, ब्लर मतलब अगर धुंधला दिख रहा हो तो थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लेना ताकि आपका वीडियो जो ये जो पढ़ा रहा हूँ ये अच्छे से दिखे आपको, ठीक है। ओके, तीसरा, पार्ट बाय पार्ट वीडियो बना हुआ है, part one, part two, part three, part four, part five, ऐसे ऐसे आपका वीडियो बना हुआ है। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, ज़रूर जाके उन सभी पार्ट को यानी कि देख लेना और आप अपने जितना भी कॉन्सेप्ट है उसको क्लियर कर लेना, प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेना। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं, तो फटाफट से देखते हैं। चलो, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि राम हैज़ अ, और एक और इंस्ट्रक्शन है कि यदि आप हिंदी माध्यम के हैं चाहे आप इंग्लिश मीडियम के हैं, है ना, बोथ आर, मैं मैं हिंदी माध्यम और इंग्लिश माध्यम दोनों को मैं पढ़ाता हूँ, तो आपको रत्ती भर भी आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे समझ नहीं आएगा, बिल्कुल टोटल समझ में आएगा। अच्छा मुझे एक बात बताओ, क्या मैं जो बोल रहा हूँ ये क्या इंग्लिश में बोल रहा हूँ या हिंदी में बोल रहा हूँ? तो मेरी जो बातें हैं, जो समझाने का स्टाइल है, जो कम्युनिकेशन है, ये सभी टोटल का टोटल ये सब कैसे है, हिंदी में है। बस जो मैथमेटिकल टर्म रहता है जैसे प्लस माइनस, तो इतना तो आप भी जानते होंगे, प्लस मतलब जोड़ना, माइनस मतलब घटाना, बस इजी है मैथमेटिक्स में। और क्या एक दो तीन बोलते हो, मैं वन टू थ्री बोलता हूँ, तो इतना तो मालूम होगा ना आपको। बस अब देखो, मैंने क्वेश्चन भी हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में लगा रखा है, तो आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि मुझे समझ में नहीं आने वाला है। तो फटाफट से अब डिस्कस करते हैं हम लोग किसको, प्रॉब्लम नंबर सिक्स को, ठीक है। चलो, प्रॉब्लम नंबर सिक्स कह रहा है कि Ram has a square field, Ram के पास एक वर्गाकार फील्ड है। कैसा फील्ड है? देखो, राम के पास ये जो वर्ग दिख रहा है ना, ये ये एक वर्गाकार फील्ड है। कैसा फील्ड है? वर्गाकार फील्ड है। द लेंथ ऑफ कैसा है? स्क्वायर है। कैसा है? स्क्वायर फील्ड है, स्क्वायर। ओके, अब कह रहा है कि the length of side of square is x metre. क्या कह रहा है कि जो लेंथ है, ठीक है, जो लेंथ है, लेंथ यानी कि लंबाई जो है उस स्क्वायर का कितना है? एक्स मीटर है। कितना मीटर है? कोई नंबर नहीं दिया, कोई नंबर नहीं दिया। तो देखो ये एक्स मीटर आपको यहाँ पे दिख रहा है, उसने ऐसे इंडिकेट किया है एक्स मीटर, ये ही लंबाई है, ठीक है। वर्ग, वर्ग कौन है? ये वाला है, ये, ये है आपका कंप्लीट वर्ग, ये, ठीक है। तो कह रहे कि जो लंबाई है वो एक्स मीटर है। Okay, he left five metre wide space along length and width of the field for path. कह रहा है कि पाँच मीटर का जो रास्ता है वो लंबाई के अकॉर्डिंग, लंबाई के अकॉर्डिंग पाँच मीटर आपका यहाँ पे देखो लंबाई के अकॉर्डिंग पाँच मीटर, क्योंकि इसको लंबाई बोला है तो लंबाई के अकॉर्डिंग पाँच मीटर का रास्ता यहाँ छोड़ दिया अंदर आने के लिए, और चौड़ाई के अकॉर्डिंग, है ना, किसके अकॉर्डिंग, किसके अकॉर्डिंग, लंबाई, लेंथ और विड्थ, साफ साफ लिखा है क्या, लेंथ और विड्थ, है ना, क्या चीज़ के लिए, रास्ता, फे, फे, फील्ड फॉर पाथ, है नहीं, यानी कि मैदान, उतना रास्ता छोड़ा है क्या चीज़ के लिए, सॉरी मैदान को छोड़ा है, उतना क्षेत्र को छोड़ दिया है क्या चीज़ के लिए, रास्ते के लिए। ये वाला पाँच मीटर इधर से छोड़ दिया और पाँच मीटर, यानी कि ये चौड़ाई है और ये क्या है, लंबाई। ओके चलो, तो कह रहा है कि what is the remaining area, remaining area पूछ रहा है, यानी कि फिर ये एरिया कितना बच गया, ये एरिया, ठीक है, पाँच मिनट रास्ता, पाँच मीटर रास्ता छोड़ दिया उसने, तो कह रहे हैं कि ये एरिया कितना बचा उसके पास, किसके पास, राम के पास। तो समझ पा रहे हैं आप, मैं जो समझाना चाह रहा हूँ, जो जो क्वेश्चन आपका, देखो क्वेश्चन समझ गए ना तो आप जवाब भी दे लोगे। ओके, क्वेश्चन नहीं समझ पाए तो जवाब नहीं दे पाओगे। उसी तरह से मैं फटाफट प्रश्न नंबर सिक्स पढ़ देता हूँ। राम के पास एक्स मीटर भुजा का वर्गाकार जमीन है, उसके स्कूल के रास्ते के लिए लंबाई और चौड़ाई के समांतर पाँच पाँच मीटर जगह छोड़ दी, है ना, क्या के लिए, स्कूल के लिए, है ना, ठीक है। तो वही क्वेश्चन वही है, है ना। अब राम के पास ज़मीन का क्षेत्रफल कितना बचा, तो ज़मीन का ज़मीन, ये वाला ज़मीन, ये जो ज़मीन है ना, इसकी बातें कर रहा है कि कितना क्षेत्रफल बचा, ठीक है। चलो फटाफट से पहले देख लेते हैं कि क्या कहना चाह रहा है सर ये। अब चलो मैं आपको लेके चलता हूँ, बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहले आपको ये पता होगा कि जो स्क्वायर होता है उसमें लेंथ ब्रेथ सब इक्वल होता है, इतना पता है। यानी कि जो वर्ग होता है उसका अगर ये एक्स मीटर यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, तो ये भी यहाँ से इधर तक, ठीक है, यहाँ तक ये भी कितना होगा, ये भी एक्स मीटर ही होगा, ठीक है, एक्स मीटर ही होगा। इतना बात समझ में आया, एक्स मीटर, ओके। तो याद रहे ये भी एक्स मीटर, ये भी एक्स मीटर, ये भी एक्स मीटर, ये भी एक्स मीटर, ये चारों तरफ बराबर होता है, तभी उसको स्क्वायर बोला जाता है, वर्ग बोला जाता है। ओके, अब बात आती है कि सर पाँच मीटर रास्ता उसने क्या किया है, छोड़ दिया है, ठीक है, पाँच मीटर रास्ता इसने क्या किया, देखो ध्यान से देखना, मैं अब रास्ता यहाँ पे देखो ध्यान से, ये मैंने मिला दिया पाँच मीटर, आप इसने इधर छोड़ा, इसका मतलब ये, ये जो लंबाई है किधर से कम हुआ, इस वाले में से देखो ये ऐसे लंबा है ना, तो ये यहाँ से ये रास्ता छोटा, अगर मैं कहूँ कि ये, ये कितना लंबा है, यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितना लंबा है, ओके, और यहाँ से यहाँ तक ये कितना लंबा है, इसको तो मुझे निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि क्षेत्रफल निकालना है मुझे, है ना, एरिया निकालना है, स्क्वायर का एरिया यानी कि वर्ग का एरिया, कितना क्षेत्रफल बचा, तो यही बचा है ना, तो ये भी तो स्क्वायर जैसा ही है। पाँच इधर से काट लिया, पाँच इधर से रास्ता छोड़ दिया। ओके, अब ध्यान से समझना, मान लो ये एक्स मीटर है पूरा, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ एक्स मीटर है। अब मान लो कि इतना, ये देखो इसके ठीक सामने सामने पाँच मीटर, ये भी है ना पाँच मीटर, तो मान लो कि ये यहाँ से यहाँ एक्स मीटर है, तो मुझे बताओ कि ये, ये वाला ऊपर में, ये यहाँ से यहाँ ये कितना मीटर होगा, ये भी आपका कितना मीटर होगा, ये भी आपका कितना मीटर होगा, ये भी आपका कितना मीटर होगा, एक्स माइनस फाइव मीटर। ये कितना मीटर होगा आपका, एक्स माइनस फाइव। कितना, ये यहाँ से यहाँ, ये जो लंबाई मैं बनाने जा रहा हूँ ये वाला, ये लंबाई, ये लंबाई कितना मीटर होगा, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ x minus five, x minus five होगा। कितना होगा, एक्स माइनस फाइव। क्लियर हुआ, कहाँ से, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। ओके, अब मुझे ये बताओ, इधर से भी पाँच मीटर कम है, देखो यहाँ भी पाँच मीटर कम है, है ना, तो अब बताओ ये वाला कितना होगा, अगर ये भी, ये नीचे वाला, ध्यान से देखो, ये नीचे वाला मैंने यहाँ लिख दिया है पहले ही एक्स मीटर, अगर नीचे वाला भी एक्स मीटर है तो ये वाला कितना होगा, ये वाला भी पाँच मीटर कम हो जाएगा। तो यानी कि अगर यहाँ से यहाँ एक्स मीटर है तो यानी कि ये कितना हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव, है ना, ये क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव मीटर, ये वाला। क्लियर हुआ। तो देखो ये नया जो आपका रास्ता छोड़ने के बाद ये जो ल-, अब इसका लंबाई आया तो क्या आया, एक्स माइनस फाइव, और नीचे वाला का भी एक्स माइनस फाइव, और इधर वाला भी क्या आ जाएगा, ये भी क्या आ जाएगा, एक्स माइनस फाइव मीटर, ठीक है। और ऊपर वाला भी, क्योंकि ये भी वर्ग ही है, x, x minus x minus five metre, x minus five metre. Okay, चलो तो समझ में आया कि ये क्वेश्चन क्या था। को-, कह रहा था कि राम के पास एक वर्गाकार मैदान है, उसने पाँच पाँच मीटर का रास्ता छोड़ दिया दोनों साइड से, लंबाई और चौड़ाई के अलोंग, तो जो एरिया बच गया वो कितना एरिया बचा। अब ये एरिया मुझे निकालना है, तो हमें एरिया निकालने के लिए ये आपने ये इतना सब समझ गया, ये परपंच इनका समझ गया। अब चलो, अब आपको पता है यहाँ सॉल्यूशन पे आते हैं, किस पे आते हैं, सॉल्यूशन पे। चलो फटाफट से आप आते हैं सॉल्यूशन पे, ठीक है। देखो जरा सॉल्यूशन पे आते हैं। आपको पता है क्या कि एरिया, क्या एरिया ऑफ, आ, सबसे पहले तो हम लोग लिख लेते हैं जो जो दिया हुआ है, क्या क्या मुझे गिवन है, जो जो चीज़ें मुझे गिवन है उसको पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं। सबसे पहले क्या गिवन है, है ना, लेंथ, क्या लेंथ दिया हुआ है, लेंथ इक्वल टू दिया हुआ है एक्स, ठीक है, लेंथ इक्वल टू क्या दिया हुआ है एक्स, तो विड्थ भी क्या होगा, विड्थ भी क्या होगा, एक्स ही होगा। ओके, अब अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, यानी कि प्रश्न अनुसार, अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, प्रश्न के अनुसार, ठीक है, है ना, फाइव मीटर, है ना, अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, है ना, क्या कह रहा है कि लेफ्ट, ही left five metre wide space, है ना, according to problem he left five metre, five metre क्या wide space, wide space along, along A L O, A L O N G, along, along length and, and width, length and width, लंबाई और चौड़ाई के अनुसार उसने पाँच मीटर रास्ता छोड़ दिया, है ना। तो अब यहाँ पे आप नीचे नीचे लिखते जाना, लेकिन मेरे पास जगह नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो जब ये रास्ता छोड़ा तो उसके बाद न्यू, नया वाला new length, new length of square, नया लेंथ क्या हो जाएगा स्क्वायर का, एक्स माइनस फाइव मीटर, ठीक है, x minus five metre. Okay okay, फिर अगला न्यू विड्थ क्या हो जाएगा, new width of square equal to, ये भी क्या हो जाएगा एक्स माइनस फाइव मीटर, दोनों एक्स माइनस फाइव मीटर हो गया। ये तो ये नया वाला का निकल गया। अब एरिया आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है, एरिया, एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, ये वो, वो भी आपका स्क्वायर ही हो गया, S Q U A R E. Area of square क्या होता है, यानी कि साइड का जो भी साइड रहता है, मान लो ये कोई, ये सब क्या बोलते हैं, इसको साइड बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, साइड। ओके, तो साइड का स्क्वायर, किसका स्क्वायर, साइड का स्क्वायर, कोई सा भी एक साइड का स्क्वायर होता है। ओके, अब अगले स्लाइड में देखते हैं साइड कितना है मेरा, है ना, साइड कितना है एक्स माइनस फाइव। अगले स्लाइड में मैं बनाता हूँ, ध्यान से देख लेना। तो क्या है मेरा साइड कितना है, यहाँ पे एक बार लिख लेता हूँ ऊपर में, एरिया ऑफ चलो यहाँ लिख लेता हूँ क्या, area of new square, new square equal to side का स्क्वायर हमने लिख लिया। और नया साइड कितना था, कोई सा भी एक साइड को हम लोग बना सक, कोई सा भी एक साइड को देखो एक्स माइनस फाइव, क्योंकि ये, ये भी स्क्वायर ही है, ये भी स्क्वायर ही है, तो एक्स माइनस फाइव को पकड़ लेते हैं, ठीक है, समझ में आया। चलो देखो तो क्या करते हैं हम लोग, बना लेते हैं यहाँ पे साइड स्क्वायर। तो साइड का स्क्वायर क्या हो जाएगा, न-, क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव यही आया है, ये हो गया स्क्वायर। ओके, तो देखो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाओ, क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस टू, ए की जगह पे क्या हो जाएगा, एक्स टू ए, और ये हो जाएगा into B, two A B. ये जो बिंदी बिंदी दिया हूँ ये इंटू है, यानी कि मल्टीप्लाई है, ये गुणा है। ओके, और plus B square, plus B square, sorry B square मतलब कि यहाँ पे बी के जगह पे क्या है, फाइव है, तो क्या हो जाएगा फाइव का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, X square minus two five जे, देखो दो, दो पंजे दस, टू फाइव जा टेन, एक्स प्लस फाइव का स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव हो गया। अब ये क्या हो जाएगा, एरिया निकला है ना, है ना, एरिया क्या निकला है, एरिया। तो क्या लिखेंगे, मीटर लगा के और स्क्वायर चढ़ा देंगे। क्या लगाएँगे, मीटर, मीटर लिख के उस पर स्क्वायर चढ़ा देंगे। तो यही क्या, ये जो आया x square minus ten x plus twenty five, यही क्या हो गया हमारा, उस वर्ग का क्या हो गया, नया वाला वर्ग का क्या हो गया, एरिया हो गया। कौन सा, ये जो वर्ग बना था ना, ये जिसको मैंने ये कट, कट पिट किया है, इसका एरिया क्या हो जाएगा, ये ऐसा रहेगा, ये वाला, ठीक है, कैसा, ये, ये जो आया है, ठीक है, समझ में आया। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, ये था क्वेश्चन नंबर कौन सा, ये था क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स। कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। चलो फटाफट से अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। चलो देखो जरा मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, यदि आपने थम्स अप नहीं किया है तो एक थम्स अप हो जाए, जरा लाइक हो जाए, क्योंकि ये सब प्रॉब्लम बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। ओके, क्वेश्चन नंबर देखो सेवन मैं यहाँ पे रीड कर रहा हूँ। चलो देखो जरा ध्यान से, क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेना क्या लिखा हुआ है। In a temple the number of flowers offering to the idol. Idol मतलब होता है मूर्ति, आइडोल मतलब क्या होता है, मूर्ति। आइडोल मतलब क्या होता है, क्या होता है, मूर्ति।
ठीक है, आइडल मतलब क्या होता है? मूर्ति। ठीक है, चलो कह रहे हैं कि एक, एक मंदिर में the number of flowers offering to the idol, यानी कि मूर्ति पे फ्लावर को अर्पित किया जा रहा है, अर्पित मतलब कि चढ़ाया जाता है, फ्लावर को ऑफर किया जाता है, ठीक है, is equal to the total number of idol, यानी कि जितने मंदिर में, अम, आइडल है यानी कि मूर्ति है उतना ही फ्लावर सभी पे चढ़ता है, उतना ही फ्लावर। जैसे मान लो कि चार, चार मंदिर है अगर, ठीक है, चार अगर, सॉरी मंदिर नहीं, चार अगर यहाँ वहाँ पे मूर्ति है तो सभी पे एक पे चार फ्लावर, एक पे चार फ्लावर, एक पे चार फ्लावर, एक पे चार फ्लावर। क्लियर है? मैं जो बातें कह रहा हूँ वो समझ में आया कि नहीं आया? क्योंकि यही बा-, यही बात अगर आप सीख गए तो बहुत बड़ी चीज़ सीख गए आप। ओके, देखो जरा, मैंने कहा कि मान लो कि, मान लो कि यहाँ एक क्या है, वो है मू-, मूर्ति है, एक यहाँ मूर्ति है, चार मूर्ति है, ठीक है, ध्यान से समझना, ठीक है, चार मूर्तियां हैं, ठीक है, और सभी पे इक्वल ही क्या हो रहा है, फ्लावर चढ़ाया जाता है, इक्वल ही फ्लावर चढ़ाया जा रहा है, ठीक है, मान लो ये एक फ्लावर है, ठीक है, तो चलो एक मूर्ति पे चार मूर्ति है ना, तो यानी कि क्या होता है कि चार फ्लावर इनके लिए, चार फ्लावर इनके लिए, चार फ्लावर इनके लिए, चार फ्लावर इनके लिए और चार फ्लावर इनके लिए, यानी कि जितनी मूर्तियां हैं उतने क्या चढ़ाया जा रहा है, फ्लावर का संख्या है। वही चीज यहाँ पे कह रहा है कि in, in, uh, in a temple the number of flowers offering, uh, offering to, to an idol is equal to the total number of idol. ठीक है, जितने आइडल है, जितनी मूर्तियां हैं उतने ही नंबर में क्या किया जाता है, टेम्पल के अंदर में जो मूर्तियों पे चढ़ाया जा रहा है फूलों को। ठीक है, कह रहे हैं कि टू मोर, अब अगला स्टेटमेंट क्या हो गया, two more idol will stabilised over there. तो बाद में क्या हुआ कि दो और वहां पे मूर्ति रखा गया, आइडोल रखा गया। Okay, two more, two more मतलब दो और, दो और idol will stabilise over there, वहां पे रखा गया। अब कह रहे हैं कि now also priest, यानी कि जो पुजारी है, ऑफर द इक्वल नंबर। अभी तो जब दो और डॉल को, दो आइडोल को वहां पे दो मूर्ति को और रख दिया गया, तो पुजारी अभी भी क्या कर रहा है, इक्वल नंबर ऑफ फ्लावर चढ़ा रहा है, अभी भी इक्वल नंबर ऑफ फ्लावर चढ़ाया है, है ना, two equal number of idol. फिर से वही दो और रखने के बाद जी उत-, जितना रखा है उतना ही क्या कर रहा है, वो चढ़ा रहा है, है, सबको बराबर बराबर चढ़ा रहा है। But 24 more flower are needed, लेकिन 24, लेकिन 24 जो है वो और ज़्यादा अधिक की ज़रूरत पड़ी है। अच्छा, यह बात आती है कि सर ये 24 more flower are added, sorry needed, यानी कि ज़रूरत पड़े, यानी कि सर ये 24, देखो पिछला बार जितना, क्योंकि बाद में ये 2 और 2 जो और ये फ्लावर सॉरी आइडोल आया है, मूर्ति आया है, ये तो बाद में आया है, दो मूर्ति तो बाद में आया है। ओके, तो इसका मतलब है कि 24 ठो पिछला वाला जैसे चढ़ता था उससे दो मूर्ति और आ जाने से 24 ठो एक्स्ट्रा उस पर करके तब जाके वो बराबर बराबर चढ़ा है। क्लियर हुआ? अब कह रहा है कि determine the previous number of idols in temple. कह रहा है कि आपको ये निकालना है कि पिछला बार कितना टेम्पल के अंदर में मूर्ति था, बाद में तो दो आया था, तो आप ये पूछ रहा है कि आप मुझे ये बताओ कि कितनी मूर्तियां थीं उस मंदिर के अंदर में पिछली बार। पिछली बार एकदम सेम टू सेम चढ़ रहा था, इस बार 24 आधा, जब नया मूर्ति आया दो तो 24 ज़्यादा चढ़ाना पड़ा है, है ना, 24 पिछले वाले से 24 ज़्यादा था। अब एक बार हिंदी में पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। एक मंदिर में जितनी मूर्तियां थी पुजारी उतने ही फूल प्रत्येक मूर्ति, मूर्ति पर चढ़ाता था। ठीक है, तो ये बात समझ में आया कि जितनी मूर्तियां थी पुजारी उतने ही फूल प्रत्येक मूर्ति, प्रत्येक मूर्ति देखो जितनी, मतलब चार मूर्तियां हैं तो एक मूर्ति पे चार फ्लावर, एक मूर्ति पे चार, मैंने यहाँ पे बताया ना आपको चढ़ाता था। उस मंदिर में दो मूर्तियां और स्थापित की गई, और दो ठो मूर्ति लाया गया जी कि और दो ठो मूर्ति लाओ, बाद में और दो ठो मूर्ति आ गया। ओके, ठीक है। अब कह रहा है कि स्थापित की गई। मंदिर का पुजारी अभी भी प्रत्येक मूर्ति पर उतने ही फूल चढ़ाता है जितना मंदिर में मूर्तियां हैं, अभी भी उतने ही फूल चढ़ा रहा है। ठीक है, मैं तो अपने, अपने मन से बोल रहा हूँ कि मान लो चार मूर्ति है, लेकिन आपको इसमें बताया नहीं है कि मूर्तियां हैं कितनी, समझ में आ रहा है? मैं तो नंबर बोल दे रहा हूँ, लेकिन चार नहीं है, फोर नहीं है, ये तो मैं अपने मन से कह रहा हूँ। ओके, ठीक है। अब कह रहा है कि मंदिर का पुजारी अभी भी प्रत्येक मूर्ति पर उनके फूल, उतने ही फूल चढ़ाता है जितना, जितनी मंदिर में मूर्तियां हैं, परंतु अब उसे पहले की तुलना में 24 फूल अधिक लाने पड़ते हैं। तो देखो, तो जब ये दो मूर्ति और आ जाता है तो पहले की तुलना में, पहले तो इन चारों पे ही फूल चढ़ता था, लेकिन अब क्या हो रहा है कि ये दो मूर्ति और आ गया तो पहले वाले के, ये पहले वाले की तुलना में 24 यानी कि 24 फ्लावर ज़्यादा लगते हैं। ठीक है, पहले वाले के, पहले तो चार पे चलता, अब किस पे चार दो छः हो गया। तो यहाँ मैं नंबर बोल रहा हूँ मुंह से, लेकिन वो नंबर नहीं है, वो, वो हिडन है, वो छुपा हुआ चीज़ है, वही निकालना है आपको। 24 फूल जो है 24 फ्लावर अधिक लाने पड़ते हैं, ज़्यादा लाने पड़ रहे हैं। तो बताइए कि मंदिर में पहले कितनी मूर्तियाँ थी, आपको बताना है कि मंदिर में कितने, आप यहाँ से ऐसे 1 2 3 4 ऐसे नहीं, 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 ये गलत आंसर है। अब इसके ऊपर मैं पूरा बात कर लिया हमने, ठीक है। तो हमें तो कुछ दिया नहीं है, हमें बस इतना पता है कि जितनी मूर्तियाँ थीं उतना ही फूल भगवान को चढ़ता था। मुझे एक बात बताओ, मान लो चार मूर्ति है, है ना, तो चार फ्लावर यहाँ चढ़ा, चार फ्लावर यहाँ चढ़ा, चार फ्लावर यहाँ चढ़ा, चार फ्लावर यहाँ चढ़ा, तो टोटल कितना फ्लावर लगा? टोटल ये कैसे निकलेगा? फोर फोर इंटू फोर कैसे निकलेगा? देखो four multiply four, total flower का संख्या कैसे निकलेगा? चार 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 चार, तो कितना हो जाएगा? सोलह हो जाएगा। समझ में आया? टोटल फ्लावर की संख्या कैसे निकल रहा है? फोर गुणित फोर, क्योंकि एक मूर्ति पे चार फ्लावर। उसी तरह से हमें मानना पड़ेगा कि मान लेते हैं कि मूर्ति पे एक्स फ्लावर चढ़ रहा है, मूर्ति पे मान लेते हैं कि मूर्तियों की संख्या एक्स है और एक्स फ्लावर चढ़ रहा है, जितनी मूर्तियां हैं उतने ही आपका फ्लावर भी चढ़ रहा है। तो चलो अब इस क्वेश्चन को मैं तो यहाँ पे एक समझाने की कोशिश किया हूँ, है ना। अब इसी क्वेश्चन को चलो बनाने, बनाते हैं अगले स्लाइड में। चलो मैं एक नया यहाँ पे फ्रेश पेज ले लिया हूँ, आप लोग ज़रा चौकन्ने रहना इस प्रॉब्लम में, क्योंकि इस प्रॉब्लम बहुत कंफ्यूज करता है, लेकिन प्रॉब्लम है बहुत मज़ेदार, मज़ा आ जाता है इस प्रॉब्लम को बना के। चलो मान लेते हैं, क्या कर लेते हैं, मान, ठीक है, यहाँ पे सॉल्यूशन पे आते हैं, ठीक है, किसका सॉल्यूशन लिख रहे हैं, ठीक है। अब बात आती है कि सर आप किस, किसका सॉल्यूशन आप लिखने जा रहे हैं। मैं लिखने जा रहा हूँ आपका, ठीक है, मैं लिखने जा रहा हूँ यहाँ पे, हाँ, किसका प्रॉब्लम नंबर सेवन, किसका प्रॉब्लम नंबर सेवन, किसका प्रॉब्लम नंबर सेवन, ठीक है, यहाँ पे सॉल्यूशन। चलो मान लेते हैं, मैंने लिखा कि लेट, मान लेते हैं नंबर, एन ओ डॉट डाल दिया तो समझ लेना कि नंबर मैंने लिख लिया, ठीक है। ऐसा नहीं कि मुझे नंबर की स्पेलिंग नहीं आती है, N U M B E R, ये थोड़ा सा लंबा हो जाता है, ठीक है, लेकिन मैं एन ओ करके एक बिंदी डाल दिया तो समझ लेना कि ये नंबर यानी कि संख्या। तो मान लिया कि नंबर ऑफ, ठीक है, नंबर ऑफ मूर्तियाँ जो है, नंबर ऑफ आइडल जो है मान लेते हैं एक्स, ठीक है। तो जितनी क्वेश्चन ही कह रहा था कि जितनी मूर्तियां हैं उतना ही फ्लावर चढ़ रहा है, तो क्या हो रहा है, तो अब यहाँ पे और मान लेते हैं, तो number of flower, number of flower भी क्या होगा, एक्स। क्लियर है। अगर चार मूर्ति हैं तो हर एक मूर्ति पे फ्लावर कितना चढ़ रहा है उतना ही, ठीक है, फोर फोर। तो टोटल संख्या कैसे निकलता है, दोनों को मल्टी, देखो फोर इंटू फोर किया था तो टोटल निकल गया था फूलों की संख्या। तो यहाँ पे लिख देता हूँ टोटल नंबर ऑफ फ्लावर, मैं क्या लिखता हूँ, टोटल नंबर ऑफ फ्लावर, इक्वल टू क्या हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा, x इंटू एक्स, ठीक है, तो x मल्टीप्लाई x, तो क्या हो जाएगा मेरा एक्स स्क्वायर, क्या बन गया मेरा एक्स स्क्वायर। ये क्या निकल गया, ये एक्स स्क्वायर मेरा क्या निकल गया, ये मेरा टोटल फूलों की संख्या निकल गई, टोटल फ्लावर जितना वो चढ़ा रहा है, ठीक है। ये शुरू का है, ये पहला जो स्टेटमेंट वो कह रहा था, पहला जो स्टेटमेंट कह रहा था देखो ये कि है ना, द नंबर ऑफ फ्लावर, देखो the number of flower offering to idol is equal to total number of idol, यहाँ तक मैंने अभी सॉल्व किया। अब इससे आगे, अब two more idol stabilise over there, अब दो और जब स्टेबलाइज होता है अब वहाँ से वो चलेंगे, ठीक है, क्या टू मोर। अब यहाँ पे चलते हैं, क्या लिखने वाले हैं अब अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, यहाँ पे चलते हैं हम लोग, लिख देते हैं यहाँ पे अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, यानी कि प्रश्नानुसार, हिंदी में प्रश्नानुसार बोलते हैं, according to problem, according to problem, प्रश्नानुसार, ठीक है। प्रश्नानुसार में हम लोग लिख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे टू, टू मोर आइडल, थोड़ा सा मैं यहाँ बुक से भी देख के लिख रहा हूँ, है ना, क्योंकि बार बार पीछे जाना थोड़ा सा। टू मोर आइडल यानी कि दो और मूर्ति, है ना, विल स्टेबलाइज, ठीक है, विल स्टेबलाइज, क्या stabilise, E S, E S T A B L I S H E D, stabilised, ठीक है। देन, तब, देन दो और मूर्ति अगर ला दिया गया, वहां पे स्थापित कर दिया गया, तो then number of, then number of idol, तो तब दो और मूर्ति को ला दिया गया तो नंबर, नंबर ऑफ आइडल कितने हो जाएंगे, ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस टू। शुरू में तो कितना था, शुरू में एक्स माने थे, शुरू में एक्स था, बाद में दो और लेके आ गए तो क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, एक्स प्लस टू हो जाएगा, तो एक्स प्लस टू हो गया, ओके। इस बार क्या हो जाएगा, और नंबर ऑफ फ्लावर भी कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ फ्लावर भी एकदम बरोबर बरोबर कह रहा था, इस बार number of flower, number of flowers क्या हो जाएगा, सेम वही हो जाएगा, ये भी एक्स प्लस टू ही हो जाएगा। समझ में आया, जो ऑफर किया जा रहा है, जो चढ़ाया जा रहा है, तो नंबर ऑफ फ्लावर भी कितना हो जाएगा, एक्स प्लस टू, ओके। अब क्या लिखते हैं, मैं यहाँ पे एक लाइन खींच देता हूँ ताकि आप, आप मेरे, आपके पास भले ही नीचे, आप नीचे नीचे लिख लेना, ठीक है, मैं इधर लाइन खींच के बना रहा हूँ, ठीक है। क्या हो रहा है कि नंबर ऑफ फ्लावर कितना हो गया, सेम हो जाएगा क्योंकि बराबर बराबर कह रहा है, ठीक है, ये हो गया। अब टोटल नंबर लिखता हूँ कि आखिर मूर्ति को कितना आपका वो हो गया, ठीक है। चलो मैं यहाँ लिख रहा हूँ जैसे यहाँ पे टोटल नंबर किया था फ्लावर का तो एक्स इंटू एक्स आया था, उसी तरह से यहाँ भी करने वाला हूँ, ठीक है। तो टोटल यानी कि कितना फ्लावर चढ़ रहा है, टोटल नंबर ऑफ फ्लावर, इस बार फिर कर रहा हूँ। टोटल नंबर ऑफ फ्लावर क्या करना पड़ेगा, इन दोनों का x, x plus two multiply x plus two, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर, करने वाले हैं। देखो पिछले के स्लाइड में आप ध्यान से देखो आखिर मल्टीप्लाई क्यों कर रहा हूँ। देखो चार फूल यहाँ चढ़ा, चार यहाँ, चार यहाँ, चार यहाँ, तो टोटल फूल कैसे आया, फोर मल्टीप्लाई और मूर्तियों की संख्या है ना फोर, ये क्या है फूलों की संख्या, एक, एक पे एक, एक मूर्ति पे चार फ्लावर, ओके। तो बाकी कितनी मूर्तियां हैं, चार मूर्तियां, तो फोर इंटू फोर हो गया, तब जाके ये सिक्सटीन आया, ओके। उसी तरह से मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, यहाँ पे एक्स इंटू एक्स ये शुरू में चढ़ता था तो ये आ गया, नंबर आ गया। उसी तरह से यहाँ पे अलजेब्रा में यहाँ पे जितनी मूर्तियाँ दो और आ गया तो उतना ही और फ्लावर चढ़ा, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मूर्तियों की संख्या है, number of idol x plus two हो गया, और ये फ्लावर की संख्या है एक्स प्लस टू। अब इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करूँगा तो वो आ जाएगा। चलो तो क्या आएगा यहाँ पे देखो जरा, है ना, टोटल नंबर ऑफ फ्लावर है ना। अब यहाँ से ये बन रहा है, ठीक है, मैं यहाँ से एरो बना दे रहा हूँ, इधर से ऊपर की तरफ ये बन रहा है, ओके, याद रहे। तो टोटल नंबर ऑफ फ्लावर क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ फ्लावर हो जाएगा आपका क्या, x plus two into x plus two हो गया, इक्वल टू। आप देखो x plus two into x plus, यही सेम चीज टू टाइम लिखा हुआ है, x plus two x plus two two time लिखा हुआ है, तो इसी को क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, एक्स प्लस टू का स्क्वायर हो गया, ओके, ठीक है। अब चलो, अब क्या हो रहा है, अब ध्यान से देखना, दो चीज़ें अब मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, दो चीज़ें अब लिखने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखना मेरे बच्चे, ठीक है, दो चीज़ें अब लिखने जा रहा हूँ, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना। नया में इसमें एक तरफ मैंने लिखा, एक तरफ मैंने लिखा x प्लस टू, ठीक है, का स्क्वायर लिख लिया मैंने, ठीक है, और इधर में मैं लिख रहा हूं एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो जब ये नया का जो ये संख्या आया, जो टोटल नंबर ऑफ फ्लावर आया, ये कैसे आया, ये आया, ये कह रहा था कि जब ये नया वाला किया गया तो 24 इसमें कितने 24 ज़्यादा था। मुझे ध्यान से सुनना मेरी बात, अब यहाँ पे थोड़ा सा बहुत ज़्यादा समझदारी की ज़रूरत है। कह रहा है कि जब नया दो मूर्ति को और ऐड किया गया तो जो फ्लावरों की संख्या थी, है ना, है ना, वो 24 ज़्यादा हो गई पिछले वाले की तुलना में, यानी कि एक्स स्क्वायर की तुलना में। तो इसके, इसका मतलब है कि इसमें 24 ज़्यादा है।
इस वाले में क्या है, ये इस वाले में 24 ज़्यादा है, इसका मतलब इसमें 24 कम है, तो इसमें एक काम करते हैं 24 जोड़ देते हैं, 24 जोड़ देते हैं। सर क्यों जोड़े हो? जब इसमें 24 ज़्यादा है और इसमें 24 कम है तो मैं इस 24 इसमें जोड़ देता हूँ, 24 इसमें ऐड कर दिया, इसका मतलब तब जाके मैं ये इक्वल का साइन दे सकता हूँ। इक्वल का साइन देने का मतलब क्या होता है? इक्वल का साइन हम लोग तभी दे सकते हैं जब दोनों तरफ पलड़ा एकदम बराबर हो, तराजू वेट वजन वजन एकदम बराबर हो। आप एक केजी शक्कर लेने जाओगे तो एकदम देखते हो ना कि एक केजी एकदम बराबर होना चाहिए, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे मैंने अप्लाई किया। क्या कि क्वेश्चन क्या कह रहा था कि 24 जो है वो ज़्यादा हो जा रहा है, है ना। मैं यहाँ पे लिखा अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, है ना, अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, ठीक है। चलो तो क्या कह रहा था कि जो नया वाला आइडियल पे वो हो रहा था एक्स प्लस टू वाले पे, तो उसकी संख्या तो हमने यहाँ निकाल लिया था, ठीक है, एक्स स्क्वायर ये आया था, तो ये 24 ज़्यादा था और हमें करना था दोनों तरफ को बराबर, दोनों तराजू बराबर, दोनों पलड़ा बराबर। तो इसमें 24 ज़्यादा है, इसका मतलब इसमें 24 कम था, तो इसमें मैं 24 ऐड कर दिया ताकि दोनों तरफ ये क्या हो जाए, ये इक्वल का साइन मैं दे पाऊँ, दोनों का साइन दे दिया। अब चलो, अब यहाँ से शुरू होता है आपका खेल, अब यहाँ से आपका गेम शुरू होता है। चलो देखो क्या हो जाएगा यहाँ पे, देखो x प्लस टू का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus two into A into B. A की जगह क्या है x, बी की जगह क्या है टू, और ये प्लस बी स्क्वायर क्या हो जाएगा टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, ये हो गया इक्वल टू इधर में क्या चल रहा है x square plus twenty four, x square plus twenty four. ये ऐसे क्यों बनाते हो सर? इसको बोला जाता है और, जब एल एच एस और आर एच एस, ये इधर वाले को एल एच एस बोलते हैं और इधर वाले को आर एच एस बोलते हैं, left hand side right hand side अगर वो रहे इक्वल रहे, है ना, दोनों तरफ अगर चले और बीच में बराबर का साइन चले तो ऐसा और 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 करके बनाते हैं, ऐसा वाला साइन बनाना स्टार्ट करते हैं जो ये मैंने बनाया है। ओके, आपको जब टीचर कॉपी चेक करता है तो बहुत अच्छा मार्क्स देता है कि इस बच्चों को बहुत अच्छा अच्छा नॉलेज है, है ना, छोटी छोटी चीज़ें लेकिन बहुत अच्छी चीज़ें हैं। ओके, और आप चाहो तो इसको और और ऐसे भी लिख सकते हो, और ऐसे करके कॉमा देके ऐसे भी लिख सकते हो, या फिर ऐसा साइन बना लो या फिर ऐसे करके भी लिख सकते हो। चलो यहाँ पे देखते हैं ये क्या हो जाएगा आपका, ये तो एक्स स्क्वायर हो गया प्लस ये टू टू जा फोर एक्स क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस ये क्या हो जाएगा फोर, टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर इक्वल टू इधर में क्या हो गया एक्स स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर। अब एक काम करते हैं, इस एक्स स्क्वायर को क्या करते हैं, हाँ एक काम करते हैं, इस एक्स स्क्वायर को उधर भेजते हैं, क्या बोलते हैं, उधर, इक्वल के उधर भेजते हैं। मैं थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ, इस एक्स स्क्वायर को कहाँ भेज देते हैं, इधर लेके आएंगे, इधर पे, ठीक है, ठीक है, इस एक्स स्क्वायर को इधर लेके आते हैं, और किसको लेके आते हैं, इस नंबर को भी, इस नंबर को भी हम लोग इधर लेके आते हैं, इक्वल के इधर में, ठीक है। तो इधर में अकेला क्या बच जाएगा, इधर में अकेला बच जाएगा आपका कौन, इधर में अकेला बच जाएगा आपका कौन, फोर एक्स। कौन बच जाएगा अकेला, फोर एक्स। तो देखो इधर में अकेला बच जाए, अकेला बचेगा आपका कौन, फोर एक्स। और जब इक्वल के उधर लेके जाते हैं तो साइन चेंज हो, ये एक्स स्क्वायर कैसा है, प्लस है, तो इक्वल के उधर जाएगा तो साइन चेंज कर लेगा। तो सबसे पहले इधर में क्या क्या है, इधर में आपका क्या क्या है, x square plus twenty four हो गया, और एक्स स्क्वायर उधर जा रहा है तो क्या हो जाएगा, माइनस का एक्स स्क्वायर, क्लियर हुआ। और ये किसको और किसको भेज रहा हूँ मैं, ये फोर को भी भेज रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा, माइनस का फोर। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अब चलो अब आगे, यहाँ पे ये फोर एक्स अपनी जगह पे इक्वल टू, अब देखो एक्स स्क्वायर प्लस में है और एक्स स्क्वायर माइनस में है, तो एक्स स्क्वायर सेम चीज़ प्लस में सेम चीज़ माइनस में रहे तो कट जाता है। अब 24 में से 4 चला गया तो कितना बचेगा, 24 में से 4 चला गया, ये 24 प्लस में है और ये माइनस में, 24 में से 4 चला गया तो कितना, 4 चला गया तो कितना, 20, 20 बचा। और x का, x का ये 4 क्या है, कॉफिशिएंट है, यानी कि गुणांक है। गुणांक जब इक्वल के इधर आता है तो कहाँ चला जाता है, नीचे। तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, x इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी बाई फोर। यहाँ पे दिख नहीं रहा, मैं थोड़ा सा ऊपर बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इधर मैं बनाने का प्रयास करता हूँ, क्या हो जाएगा देखो जरा, x इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी बाई फोर। अब ये फोर के टेबल से कटेगा, फोर वन जा और फोर फाइव जा, कट गया। तो क्या आ गया देखो जरा, क्या आया, x इक्वल टू क्या आया, फाइव बी। देखो x क्या माने थे, कह रहा था मूर्तियों की संख्या मुझे बताओ, है ना। x क्या माने थे, मूर्ति की संख्या, तो x इक्वल टू फाइव, और जो मैं आपको x इक्वल टू फाइव है ना, ये क्या हो गया, फाइव आइडोल, आइडोल मतलब मूर्ति, है ना। यही क्या हो गया आपका आंसर, यही क्या हो गया आपका आंसर, यही क्या हो गया answer, x equal to five answer, जिसको मैं ब्रैकेट में बंद कर दिया, यही क्या हो गया आंसर हो गया, ठीक है। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, देखो कितना मेहनत लगा आपको ये छोटा सा कॉन्सेप्ट को समझाने में, ओके। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, एक थम्सअप तो आपको ज़रूर दे देना चाहिए कि सर को एक कुछ नहीं तो एक थम्सअप दे देता हूँ, तो एक लाइक हो जाए और अपने बच्चों के साथ ज़रूर शेयर कर देना, ओके। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, ये था प्रॉब्लम नंबर किसका, सेवन, प्रॉब्लम नंबर सेवन कौन से, किस, किसका, Exercise 9.2 का सेवन नंबर, ओके, ठीक है। जैसे कि आप स्लाइड में इधर में तो हमने प्रॉब्लम, ये सब प्रॉब्लम को पढ़ा था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, और इधर में हमने क्या किया, डिस्कस कर लिया, पूरा बना लिया इसको कि कैसे बनता है ये, ओके, समझ में आया। आप चलो प्रॉब्लम नंबर सेवन हो गया, आप प्रॉब्लम नंबर एट की ओर, किधर, एक मिनट, हाँ, प्रॉब्लम नंबर किसकी ओर, एट की ओर चलते हैं। चलो तो ये रहा प्रॉब्लम नंबर एट। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखो क्या कह रहा है, ध्यान से देखो, क्वेश्चन ये कह रहा है कि एरिया ऑफ, क्या कह रहे हैं, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, किसका, area of rectangular field x square minus twenty five, ठीक है, एक रेक्टेंगुलर मैदान है जिसका एरिया दे रखा है, क्या दे रखा है, एरिया, है ना। रेक्टेंगल कैसे होता है आपका, रेक्टेंगल कुछ यूँ होता है ऐसे, क्लियर है। इसको क्या बोलते हैं, रेक्टेंगल, और हिंदी में क्या बोलते हैं, आयत, आयताकार, okay. Field is x square minus twenty five m square, कह रहे हैं कि if the length of the field is x plus five, अगर लेंथ जो है एक्स प्लस फाइव है तो फाइंड द विड्थ। तो देखो एक एरिया कैसे, देखो कह रहा है कि अगर लेंथ जो है मान लो कि ये एक्स प्लस फाइव है, ओके, और कह रहा है कि मुझे विड्थ, ये W I D T H, width नहीं पता है, ठीक है, ये जो विड्थ है ये आपका नहीं दिया हुआ है, कह रहा है कि फाइंड द विड्थ, यानी कि आपको उसका चौड़ाई निकालना है। हिंदी में पढ़ लेते हैं, एक आयताकार खेत का क्षेत्रफल x square minus twenty five है। अब क्षेत्रफल बात आती है कि सर क्षेत्रफल यानी कि किसका, ये जो है ना, ये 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 एरिया जो है क्या दे रखा है आपका, दे रखा है क्या, x square minus twenty five, क्या दे रखा है, x square minus twenty five दे रखा है, ये हो गया, ठीक है, चलो ये हो गया। तो कह रहा है कि इस खेत की लंबाई x प्लस फाइव मीटर है तो खेत की चौड़ाई कितनी होगी। अब लंबाई दे रखा है, ये लंबाई मैंने बताया, और इस इधर वाले को ये वाले चौड़ाई होता है, ठीक है। चलो अब जो जो गिवन है उसको पहले देख लेते हैं, जो जो गिवन है सबसे पहले उसको हम लोग यहाँ पे लिखते लिखते हैं, ठीक है। चलो देखो जरा, यदि मैं आपसे यहाँ पे सॉल्यूशन में जाता हूँ तो देखो मैं सॉल्यूशन में आपको बताता हूँ, ठीक है। सॉल्यूशन में ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे सॉल्यूशन पे आ रहा हूँ। जो जो गिवन है, क्या क्या मुझे गिवन है, है ना, क्या एरिया आपको पता है, area of rectangular, area of rectangular field, area of rectangular field क्या दे रखा है मुझे, दे रखा है x square minus twenty five m का स्क्वायर, ये दे रखा है, क्लियर है। और क्या कह रहा है कि if the length of field is x plus five, और ये भी दे रखा है लेंथ, है ना, Length of rectangular field, ये ऐसे ऐसे बना रहा हूँ, इसका मतलब ये ऊपर वाला ही शब्द लिखा हुआ है, आप अपनी कॉपी में वही लिखना। तो length of rectangular field equal to क्या है दिया हुआ है, एक्स प्लस फाइव। क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस फाइव। ये सब गिवन है, गिवन मतलब जो दिया हुआ है। हमें क्या निकालना है, विड्थ। क्या निकालना है, width. Width equal to question mark है। अब चलो आपको अब अब मुझे एक बात बताओ, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? एरिया का फॉर्मूला होता है क्या, लेंथ इनटू विड्थ। क्या होता है, लेंथ इनटू विड्थ। एरिया मेरा कितना दे रखा है, अब एक एक चेक करके देखते हैं। एरिया का वैल्यू क्या दे रखा है, ये दे रखा है x square minus twenty five. यहाँ लिख लेते हैं क्या, x square minus twenty five, ये लिख लिया हमने, इक्वल टू लेंथ मेरा कितना दे रखा है, एक्स प्लस फाइव। क्या दे रखा है, एक्स प्लस फाइव, उसके ठीक नीचे हमने लिख लिया। Multiply width, multiply width, width नहीं दिया मुझे तो चौड़ाई ही तो निकालना है, विड्थ तो ही तो निकालना है, ठीक है। विड्थ को मैंने विड्थ रहने दिया, ओके। अब मैं एक यहाँ लाइन खींच लेता हूँ। चलो अब मुझे एक बताओ, विड्थ इक्वल टू क्या होगा, ये इस विड्थ का ये एक्स प्लस फाइव क्या है, कॉफिशिएंट है, क्योंकि देखो मल्टीप्लाई में, तो ये इक्वल के उधर जाएगा तो कहाँ चला जाता है, नीचे डिनोमिनेटर में, इसके नीचे x square minus twenty five के नीचे आ जाएगा, यानी कि हर में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं ना, ठीक है, क्या, विड्थ, ठीक है, विड्थ इक्वल टू, थोड़ा सा मैं नीचे लिख लेता हूँ, थोड़ा सा मैं नीचे लिख लेता हूँ, चलो यहाँ पे लिख लेता हूँ, विड्थ इक्वल टू क्या होगा, विड्थ इक्वल टू हो जाएगा, इसके नीचे चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, देखो जरा, x square minus twenty five by x plus five, ये हो गया एक्स प्लस फाइव। अब देखो विड्थ इक्वल टू, अब देखो ये a square minus b square बना सकते हैं क्या इसको, बिल्कुल बना सकते हैं। देखो एक्स स्क्वायर माइनस इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, फाइव का स्क्वायर, देखो a square minus b square बन गया, उस फॉर्मूले पे टूट रहा है, और ये एक्स प्लस, सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो, आप देखते जाओ बस। तो विड्थ इक्वल टू क्या आ गया, विड्थ इक्वल टू, अब देखो A square minus B square का क्या होता है, अगर यदि आप मेरा ये इस सीरीज को लगातार part one, part two, part three ये लगातार देखते आ रहे हो तो आपको ये रत्ती भर भी आप पूछ नहीं सकते कि ये कैसे, क्योंकि मैंने बताया है कि A square minus B square क्या हो जाता है, एक बार जुड़ जाता है और एक बार घट जाता है, तो एक बार प्लस एक बार माइनस, तो एक्स प्लस फाइव और क्या हो जाएगा इंटू एक्स माइनस फाइव, और नीचे में क्या हो जाएगा x plus five, x plus five. अब x plus five, x plus five क्या हो जाएगा, देखो ये इंटू में है, ये दोनों आपस में क्या है इंटू में है, तो x प्लस फाइव डिनोमिनेटर में है और x प्लस फाइव नोमिनेटर में है, कट गया, खत्म हो गया ये। तो विड्थ इक्वल टू क्या बच गया आपका, Width equal to x minus five, क्या बच गया केवल x माइनस फाइव। इसीलिए मैं A square minus B square कर रहा था ताकि वो कट जाए। ये हो गया आपका क्या आंसर, ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया। तो प्यारे प्यारे टमाटर एक थम्सअप तो हो जाना चाहिए इसके लिए। ओके, देखो आपको यहाँ के बाद क्या करना है, यहाँ से बनाना है, ये जो मैं एरो बना दिया यहाँ से, ठीक है। चलो अब फटाफट से अब एक काम करते हैं, अगले स्लाइड पे चलते हैं। लास्ट प्रॉब्लम है। अब लास्ट प्रॉब्लम में अभी आपने यदि मेरा साथ नहीं दिया तो ठीक नहीं है, ठीक है। लास्ट प्रॉब्लम, अंत भला तो सब भला। चलो फटाफट से देख लेते हैं। कह रहा है कि the width and length of a rectangular mirror are consecute consecutive numbers if measure in feet. कह रहा है कि जो विड्थ है यानी कि चौड़ाई और लंबाई एक रेक्टेंगुलर मिरर है, मिरर कैसा है, रेक्टेंगुलर है। मान लो कि ऐसे एक मिरर है, ध्यान से देख लेना, मान लो कि ऐसे एक मिरर है, क्या है, ऐसे एक मिरर, मिरर मतलब क्या होता है, दर्पण, ठीक है। मान लो ये एक दर्पण है, ठीक है। आगे rectangular mirror are consecutive numbers, है ना, मेजर इन फीट। तो कह रहे हैं कि उसका विड्थ और लेंथ जो है वो एक विड्थ और length of rectangular mirror are consecutive number. Consecutive number यानी कि कंसिक्यूटेंट मतलब होता है क्रमागत संख्या। क्रमागत संख्या क्या होता है, कंसिक्यूटेंट नंबर क्या होता है, जैसे आपका हो जाएगा वन टू, लगातार एकदम आ रहा है, जैसे six seven eight nine twelve thirteen बीस इक्कीस पंद्रह सोलह। तो ये जो सब संख्या होती है ना, इसी को क्या कहा जाता है, कंसिक्यूटेंट नंबर कहा जाता है, ठीक है। क्लियर हुआ, क्रमागत संख्याएं कहा जाता है, ठीक है। तो कह रहा है कि जब लेंथ और ब्रेथ इसको किया गया, जब इस मिरर का आपको किया गया तो कंसिक्यूटेंट नंबर आया। कंसिक्यूटेंट मतलब कुछ आया होगा, कुछ भी आ सकता है, five four sorry four five six seven, कुछ भी, दो लंबाई और चौड़ाई याद रहे।
अब क्या कह रहा है आगे कि the difference between square of these number, और उसका जब स्क्वायर किया है, जैसे मान लो कि टू थ्री आया, मान लो कि टू है और एक थ्री है, मान लो कि ये नीचे वाला टू और एक थ्री, देखो क्रमागत है टू थ्री, क्लियर है। अब कह रहे हैं कि जब इसका स्क्वायर किया गया, इसका क्या किया गया, स्क्वायर, ये समझ में आया? कह रहा है कि the difference between square of these number, यानी कि उस नंबर का स्क्वायर करके और उसको घटाया गया, यानी कि देखो इसका थ्री स्क्वायर और माइनस मान लो टू स्क्वायर, ऐसे, क्योंकि बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाते हैं। जब इसको डिफरेंस, डिफरेंस किसको बोलते हैं इंग्लिश में, डिफरेंस मतलब होता है कि उनको घटा के जो आता है उसको डिफरेंस बोलते हैं। तो जब उसको स्क्वायर करके उसको घटा लिया गया तो क्या आता है, वो फाइव आता है। क्या आता है, फाइव इज फाइव, यानी कि थ्री स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री स्क्वायर आपका हो जाएगा नाइन और टू स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर। देखो नाइन में से फोर गया तो क्या फाइव ही तो आता है। ओ माई गॉड, ये क्या हो गया। ओके, लेकिन आपको ऐसे नहीं पढ़ना है, आपको पूरा बना करके बताना है, क्योंकि यहाँ पे कोई नंबर नहीं दिया है, ये तो मैंने एट रैंडम आपको यहाँ पे ले लिया है। ओके, ठीक है, यहाँ पे आपको मैंने कहा है कि यहाँ पे एट रैंडम मैंने अपने मन से ले लिया है, लेकिन आपको क्या करना है, बनाना है इसको, इसको क्या करना है, आपको बनाना है। ओके, चलो तो फटाफट से यहाँ पे आ, इसको थोड़ा सा मैं क्लीन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे समझ में आया आपको कि क्या करना था। यहाँ पे आपको दिया हुआ था क्या करने के लिए कि जब उसका मैं स्क्वायर करता हूँ, क्या करता हूँ, जब मैं उसका स्क्वायर करता हूँ तो वो घट के क्या आता है फाइव। तो कह रहे हैं कि find the length of width of the mirror, तो कह रहा है कि लेंथ और विड्थ निकालना है। अब यहाँ पे समझ लेते हैं, देखो बेटा प्रॉब्लम समझ गए ना तो आप आधा मैदान तो आप ऐसे जीत जाओगे। अब देखो, एक आयताकार आईने की चौड़ाई लंबाई फीट में नापने पर दो क्रमागत संख्याएं प्राप्त होती है। इन संख्याओं का वर्गों का अंतर, जब उसका वर्ग किया जाता है यानी कि स्क्वायर करके उसको घटा लिया जाता है आपस में, तो उसका क्या आता है, पाँच आता है, है ना। हिंदी में अंतर बोलते हैं और इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डिफरेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिफरेंस। ऐसे थोड़ा सा उसमें आप कह रहे हैं कि आईने की लंबाई, आईने का लंबाई और चौड़ाई, आईने का लेंथ और विड्थ आपको क्या करना है, बताना है। चलो तो यहाँ तो मैं अपने मन से नंबर, यहाँ तो क्या क्वेश्चन में कोई ऐसा नंबर लिखा हुआ है क्या, कोई नंबर नहीं लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, नंबर को सबसे पहले गायब करने वाले हैं। नंबर को क्या करने वाले हैं, गायब। चलो गायब हो जाओ, ठीक है। यहाँ से नंबर को मैंने गायब कर दिया, अब समझ में आया।
समझ में आ रहा है? चलो चलो ठीक है, मैंने क्या किया, नंबर को गायब कर दिया। ओके, अब ध्यान से देखो, मैं मान लेता हूं क्रमागत कैसे आता है। जैसे मान लो कि कोई भी संख्या, जैसे मान लो कि सिक्स है और सेवन है, ये कैसे आया? तो सिक्स में, ये सिक्स में एक जुड़ के तब तो ये जाके सेवन आया, एक अगला जुड़ा है, वन जुड़ गया है। तो मैं मान लेता हूं कि एक्स है, ठीक है, मान लो, मान लेता हूं कि ये एक्स है, तो अगला कैसे आएगा, अगला कैसे आएगा, एक्स प्लस वन करने से, क्योंकि अगर ये सिक्स है तो सिक्स में एक ऐड कर रहा हूं तब तो अगला प्रकट हो रहा है, अगला आ रहा है सेवन। तो उसी तरह मान लेता हूं मैं एक्स, तो अगला क्या, क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन। तो सबसे पहले तो मैं यही आपको सिखाना चाह रहा था कि दो क्रमागत संख्याएं आप लिख कैसे सकते हैं, उसको पहले आप जान लो। समझ में आया? तो देखो मैं इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले मैं मान ले, मान लूँगा क्या कि माना कि दो क्रमागत संख्याएं, ठीक है, क्या मानने वाला हूँ, दो क्रमागत संख्याएं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे सॉल्यूशन। चलो एक x माना और एक क्या मान लेते हैं हम लोग, x प्लस वन, ठीक है। कैसे आता है वो पता चला ना, ठीक है। यहाँ पे लिखता हूँ लेट फर्स्ट नंबर माना लेंथ, सॉरी चलो मान लेते हैं लेंथ, नंबर नहीं। हाँ इसको क्लीन कर लेता हूँ मैं इसको और पेंसिल। चलो मान लेते हैं लेट फर्स्ट नंबर, क्या फर्स्ट नंबर, नंबर नहीं है ना, मान लेते हैं लेंथ, चलो फर्स्ट नंबर ही मान लेते हैं। माना कि फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर को हम लोग इंडिकेट कर देते हैं लेंथ से, इक्वल टू एक्स, मान लिया एक्स, ठीक है। और जो नेक्स्ट कॉन्सिक्यूटिव, ऐसे लिखते हैं कॉन्सिक्यूटिव, नेक्स्ट कॉन्सिक्यूटिव नंबर, ठीक है, यहाँ से लिख लेते हैं क्योंकि अगला नेक्स्ट कॉन्सेक्यूएंट नंबर, और इसको बना लेते हैं विड्थ, मान लेते हैं क्या विड्थ, तो ये क्या हो जाएगा x प्लस वन।
ठीक है, क्या हो गया, x प्लस वन। लेंथ को माना मैंने x और विड्थ को मैंने माना क्या, x प्लस वन। अगला कैसे आता है ये समझ में आया, x और x प्लस वन कैसे आया ये समझा दिया हूँ, क्योंकि सिक्स के बाद सेवन, तो सिक्स में क्या ऐड किए थे वन, कोई भी नंबर टू थ्री, तो टू में क्या ऐड किए थे वन, तब जाके थ्री आया था। उसी तरह से एक मैंने मान लिया x, तो अगला कैसे आएगा x प्लस वन से, ये दो हो गए, है ना, एक लेंथ हो गया और एक विड्थ हो गया। ठीक है, अब कह रहा है कि इसका स्क्वायर किया जाए, क्वेश्चन ये कह रहा है ना कि द डिफरेंस बिटवीन, क्वेश्चन क्या कह रहा है, द डिफरेंस बिटवीन, उनका डिफरेंस क्या, स्क्वायर करके, square of them this number is five. तो यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, स्क्वायर है ना, square both number, both number, दोनों नंबर को स्क्वायर करने पर, है ना, स्क्वायरिंग, है ना, स्क्वायरिंग बोथ नंबर, दोनों नंबर को स्क्वायर करने पे, क्या स्क्वायर करने पे, तो x प्लस वन का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। मुझे ये बताओ ये ग्रेटर होगा कि ये ग्रेटर होगा, है ना, मुझे ये बताओ। जाहिर सी बात है ये x प्लस x, ये तो x है, ये एक कदम आगे है, तो कहीं ना कहीं ये बड़ा है, ये ग्रेटर है, तो ग्रेटर वाले यानी कि बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाते हैं। तो क्या किया मैंने, इस वाले को पहले लिख लिया, उसका स्क्वायर कर लिया और माइनस एक्स स्क्वायर, दोनों को हमने क्या किया, स्क्वायर चढ़ा दिया। और कितना आता है इन दोनों का स्क्वायर का डिफरेंस कितना आता है, पाँच आता है। कितना, मैं जीरो फाइव लिखने जा रहा हूँ, कितना आता है फाइव, कितना आता है फाइव। अब देखते चलना यहाँ पे, ठीक है, ये फाइव। अब देखो x प्लस वन का स्क्वायर, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप क्या लिख सकते हो, a प्लस बी का होल स्क्वायर पे चल रहा है ना, तो लिख सकते हो ना a square plus two a, a की जगह पे क्या है x और b की जगह पे क्या है वन, ये two into x into one हो गया, और क्या प्लस बी स्क्वायर, वन का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस एक्स स्क्वायर, ये एक्स का स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर हो गया। ओके, अब ध्यान से देखो, ये एक्स स्क्वायर माइनस में है और एक्स स्क्वायर ये प्लस में है, तो खत्म हो गया। सेम नंबर, सेम कोई भी क्वांटिटी कुछ भी रहे, अलजेब्रिक रहे चाहे नंबर रहे, सेम नंबर प्लस में और सेम नंबर माइनस में रहता है, प्लस और माइनस सेम सेम वैसे दिखे दिखे, बस साइन चेंज रहे तो कट जाता है, खत्म हो जाता है। देखो वन में से वन प्लस में है और वन में एक रुपये पॉकेट में था और एक रुपये जाकर अपने टॉफी खा लिया, दे दिया, तो कितना हो गया, जीरो हो गया। तो इसी तरह से यहाँ काट देते हैं और इक्वल टू यहाँ पे इधर में तो फाइव चल ही रहा है, ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया। अब इधर में क्या बचा, देखो मैं यहाँ बना रहा हूँ, ठीक है, इस बॉक्स में ये सब आपको वो करने के लिए, ठीक है, यहाँ से यहाँ बना रहा हूँ, ठीक है। चलो देखो ज़रा, तो क्या बचा यहाँ पे, ये बचा टू एक्स इंटू वन, तो टू इंटू वन तो टू टू ही रह जाएगा, तो क्या हो जाएगा two x equal to two x plus one, one का स्क्वायर क्या होता है वन ही होगा, टू एक्स प्लस वन और इक्वल टू इधर में क्या हो जाएगा five, two x plus one equal to five. अब वन को जब इक्वल के उधर भेजोगे तो क्या हो जाएगा माइनस, क्या हो जाएगा माइनस। ध्यान से देखो ये प्लस में वन है इसलिए इसको उधर भेजते हैं तो माइनस हो जाएगा, ये कॉफिशिएंट नहीं है, ये वन किसी का ये आप बोलोगे कि एक्स का कॉफिशिएंट क्या ये वन है, नहीं है, ये अपने आप में अलग टर्म है। तो देखो ये two x equal to five और इक्वल के उधर जाएगा तो ये प्लस में है तो माइनस, अगर ये माइनस में रहता है तो क्या हो जाता प्लस, तो उधर जा रहा है तो क्या हो जाएगा माइनस वन। साइन चेंज हो जाता है, कोई भी इक्वल के उधर जाता है या चाहे इधर आता है तो साइन अपना चेंज कर लेता है, ठीक है। तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो गया, फाइव में से वन गया, क्या हो गया फोर, फाइव में से वन गया फोर। अब देखो एक्स का ये टू जो है ये कॉफिशिएंट है, देखो ये इसका कॉफिशिएंट यानी कॉफिशिएंट मतलब गुणांक, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अब इसी में एक लाइन खींचता हूँ, इसी में आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। तो x इक्वल टू क्या होगा फोर बाई टू, क्या हो गया फोर बाई टू, ये टू से कट गया टू वन जा और टू टू जा, तो x इक्वल टू क्या आ गया, x इक्वल टू मेरा आ गया क्या टू, x इक्वल टू क्या आ गया टू। अब देखो x क्या माने थे आप, लेंथ को x माने थे ना, देखो यहाँ पे लेंथ को क्या माने थे x, ठीक है, और विड्थ को क्या माने थे x प्लस वन, यानी कि लेंथ अगर टू आया तो विड्थ कितना आ गया टू प्लस वन, विड्थ कितना आएगा टू प्लस वन तो थ्री आएगा। देखो तो यहाँ पे अगला x क्या है आपका लेंथ, इसको कहाँ पे लिख दूँ मैं, ओके चलो मैं ये इसको ना ये जो पिक्चर है इसको मिटा रहा हूँ, आप लोग अपने खुद से बना लेना, ओके ठीक है। इसको क्या कर लेना, इसको बना लेना, ये पिक्चर मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। चलो देखो ज़रा अब फटाफट से बना लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन है। तो x इक्वल टू, अब हमने हमने जो जो माना है उसको हम लोग लिख लेते हैं। x का क्या था, लेंथ था, है ना, लेंथ x था तो क्या आया मेरा टू आया, ठीक है। अब विड्थ क्या था, विड्थ मेरा क्या था, क्योंकि क्वेश्चन ही कह रहा है कि लंबाई और चौड़ाई मुझे बताओ। विड्थ क्या था मेरा x प्लस वन था, यानी कि x के, इसका मतलब x के जगह पे क्या रखना पड़ेगा टू, और two plus one equal to क्या होगा थ्री, यानी कि विड्थ इक्वल टू क्या आ गया, है ना, यहाँ पे विड्थ, ठीक है, विड्थ इक्वल टू क्या आ गया? थ्री। विड्थ इक्वल टू क्या आ गया? थ्री। तो यहाँ पे क्या निकल गया? यहाँ पे लेंथ निकल गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या निकल गया? विड्थ। यहाँ पे टू निकल गया, यहाँ थ्री। अब देखो, अब आप घटा के भी देखो, ये नंबर में आ गया ना, ये नंबर आ गया तो थ्री का स्क्वायर करो तो नाइन, टू का स्क्वायर करो तो कितना? फोर। तो नाइन में से फोर गया, फाइव आ रहा है। देखो नाइन में से फोर गया फाइव, यानी कि ये क्वेश्चन तो बिल्कुल एकदम फाइव बता रहा था ना कि उनको घटाने पे जब उनका स्क्वायर करके, है ना, थ्री का स्क्वायर किया तो नाइन आ गया, टू का स्क्वायर किया तो फोर आ गया, तो नाइन में से फोर गया फाइव, उसका स्क्वायर करते हैं तो फाइव आता है। तो मेरा आंसर बिल्कुल एकदम सही हुआ है, सही आया है। अगर नहीं आता, घटाने पे अगर फाइव नहीं आता तो कहीं ना कहीं हम लोग गड़बड़ किए थे। तो ये क्या हो गया हमारा आंसर हो गया, ये मेरा क्या हो गया आंसर। तो बेटा ये हैप्पी हैप्पी एंडिंग हो गई, ये चैप्टर आपका कंप्लीट ख़त्म हो गया। ओके, तो ये आपको एक्सरसाइज कौन सा 9.2 एक्सरसाइज का ये कंप्लीट ख़त्म हो गया आपका क्या, आपका चैप्टर। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों एक लाइक हो जाए, एक थम्सअप हो जाए, और मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। बहुत मेहनत लगता है, मैं अपना समय इसी में बिता रहा हूँ, तो इसका मतलब आपका भी कोई दायित्व बनता है कि अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर करो। तो मिलेंगे अब प्यारे प्यारे टमाटरों एकदम नए ऊर्जा और नए एनर्जी के साथ अगले चैप्टर में, चैप्टर टेन के साथ, पॉलीगॉन के साथ। Okay, so take care and bye bye मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों। ओके, तो मुझे याद रखना ज़रूर कि हाँ किसी ने मैथमेटिक्स ज़रूर पढ़ाया था मुझे। So take care and bye bye.